होलिका दहन की कहानी, इतिहास व होली क्यों मनाई जाती है, Holi festival story. भारत देश त्योहारों का देश है, यहाँ भिन्न जाति के लोग भिन्न भिन्न त्योहार को बड़े उत्साह से मनाया करते हैं और इन्हीं त्योहार में से एक त्योहार है होली। भारत में सामान्यतया त्योहार हिंदी पंचांग के अनुसार मनाए जाते हैं। इस तरह होली फाल्गुन माह की पूर्णिमा को मनाई जाती है। ये त्योहार बसंत ऋतु के स्वागत का त्योहार माना जाता है। हर त्योहार की अपनी एक कहानी होती है जो धार्मिक मान्यताओं पर आधारित होती है। होली के पीछे भी एक कहानी है। एक हिरण्यकश्यप नाम का राजा था जो खुद को सबसे अधिक बलवान समझता था, इसलिए वह देवताओं से घृणा करता था और उसे देवताओं के भगवान विष्णु का नाम सुनना भी पसंद नहीं था। लेकिन उसका पुत्र प्रहलाद भगवान विष्णु का परम भक्त था। ये बात हिरण्यकश्यप को बिल्कुल पसंद नहीं थी। वो कई तरह से अपने पुत्र को डराता था और भगवान विष्णु की उपासना करने से रोकता था, पर प्रहलाद एक नहीं सुनता, उसे अपने भगवान की भक्ति में लीन रहता था। इस सबसे परेशान होकर एक दिन हिरण्यकश्यप ने एक योजना बनाई। होलिका को वरदान प्राप्त था कि आग पर उसे विजय प्राप्त है, उसे अग्नि जला नहीं सकती। जिसके अनुसार उसने अपनी बहन होलिका को अग्नि की वेदी पर प्रहलाद को लेकर बैठने को कहा। प्रहलाद अपनी बुआ के साथ वेदी पर बैठ गया और अपने भगवान की भक्ति में लीन हो गया। तभी अचानक होलिका जलने लगी और आकाशवाणी हुई, जिसके अनुसार होलिका को याद दिलाया गया कि अगर वह अपने वरदान का दुरुपयोग करेगी तब वह खुद जलकर राख हो जाएगी और ऐसा ही हुआ। प्रहलाद का अग्नि कुछ नहीं बिगाड़ पाए और होलिका जलकर भस्म हो गई। इसी तरह प्रजा ने हर्षोल्लास से उस दिन खुशियां मनाई और आज तक उस दिन को होलिका दहन के नाम से मनाया जाता है और अगले दिन रंगों से इस दिन को मनाया करते हैं, जिसे दुल्हन जी भी कहते हैं।